ओम महालक्ष्मय नमो नमः। नरक चतुर्दशी पर जाने यम दीपक जलाने का सही समय, मुहूर्त और महत्व। दोस्तों, हिंदू धर्म में नरक चतुर्दशी के पर्व का बहुत खास महत्व होता है। इसे छोटी दिवाली, रूप चौदस, नरक चौदस, रूप चतुर्दशी अथवा नरका पूजा के नामन से भी जाना जाता है। इस दिन मृत्यु के देवता यमराज और भगवान श्री कृष्ण की पूजा का विधान है। रूप चौदस के दिन संध्या के समय दीपक जलाए जाते हैं और चारों ओर रोशनी की जाती है। नरक चतुर्दशी का पूजन अकाल मृत्यु से मुक्ति और स्वास्थ्य सुरक्षा के लिए किया जाता है। हर साल यह पर्व कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि पर मनाया जाता है। यानी यह पर्व दिवाली के एक दिन पहले और धनतेरस के एक दिन बाद आता है। इस बार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि की शुरुआत 11 नवंबर को दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट से शुरू हो रही है और इस तिथि का समापन अगले दिन 12 नवंबर को दोपहर दो बजकर चौवालीस मिनट पर होगा। इसलिए छोटी दिवाली 11 नवंबर को मनाई जाएगी। ऐसे में जो लोग माँ काली, हनुमान जी और यम देवता की पूजा करते हैं, वे 11 नवंबर को नरक चतुर्थी यानी छोटी दिवाली का पर्व मनाएंगे। अब जानते हैं नरक चतुर्दशी पर यम दीपक जलाने का समय। बता दें, नरक चतुर्दशी पर प्रदोष काल में यम दीपक जलाई जाती है, इसलिए 11 नवंबर को यम दीपक जलाई जाएगी। इस दिन शाम को पाँच बजकर बत्तीस मिनट से सूर्यास्त होगा, उसके साथ ही प्रदोष काल शुरू हो जाएगा। ऐसे में आप शाम पाँच बजकर बत्तीस मिनट से यम दीपक जला सकते हैं। अब जानते हैं अभ्यंग स्नान का समय। अभ्यंग स्नान के लिए उदया तिथि महत्वपूर्ण मानी जाती है। नरक चतुर्दशी की उदया तिथि 12 नवंबर को प्राप्त हो रही है। इस दिन अभ्यंग स्नान का समय सुबह पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से छह बजकर इकतालीस मिनट तक है। नरक चतुर्दशी पर सूर्योदय के पूर्व शरीर पर उबटन लगाकर स्नान करने की प्रक्रिया को अभ्यंग स्नान कहा जाता है। अब जानते हैं काली चौदस पूजा का मुहूर्त।
नरक चतुर्दशी पर मां काली की पूजा रात में करते हैं। काली चौदस की पूजा का समय 11 नवंबर को है। इस दिन पूजा का समय रात ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से देर रात बारह बजकर उनचालीस मिनट तक है। अब जानते हैं हनुमान पूजा का मुहूर्त। नरक चतुर्दशी के दिन हनुमान जी की पूजा भी करने की परंपरा है। इस साल नरक चतुर्दशी पर हनुमान पूजा 11 नवंबर को रात में होगी। हनुमान पूजा का शुभ मुहूर्त रात ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से देर रात बारह बजकर उनचालीस मिनट तक है। अब जानते हैं नरक चतुर्दशी की पूजा विधि के बारे में। नरक चतुर्दशी के दिन सूर्योदय से पहले स्नान करके साफ कपड़े पहन ले। नरक चतुर्दशी के दिन यमराज, श्री कृष्ण, काली माता, भगवान शिव, हनुमान जी और विष्णु जी के वामन रूप की विशेष पूजा की जाती है। घर के ईशान कोण में इन सभी देवी देवताओं की प्रतिमा स्थापित करके विधि पूर्वक पूजन करें। देवताओं के सामने धूप दीप जलाए, कुमकुम का तिलक लगाए और मंत्रों का जाप करे। अब जानते हैं नरक चतुर्दशी से जुड़ी मान्यता के बारे में। नरक चतुर्दशी के दिन यम देवता का पूजन अकाल मृत्यु से मुक्ति के लिए किया जाता है। वही पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इसी दिन भगवान श्री कृष्ण ने नरकासुर नामक असुर का वध किया था। साथ ही इस दिन उपटन लगाकर स्नान किया जाता है, इसलिए इसे रूप चौदस भी कहा जाता है। अब जानते हैं नरक चतुर्दशी के उपायों के बारे में। नरक चतुर्दशी के दिन यमराज के नाम से दीपक जलाए और इसे दक्षिण दिशा में रखे। मान्यता है कि यम के नाम का यह दीपक जलाने से पाप नष्ट होते हैं। दक्षिण दिशा पितरों की दिशा मानी जाती है। ऐसे में इस दिशा में दीपक जलाने से पितरों का आशीर्वाद मिलता है। साथ ही नरक चतुर्दशी के दिन अपने घर के बाहर भी कम से कम पांच या सात दीपक जलाए। आप सभी को दिवाली की शुभकामनाएं। धन्यवाद।